Refraction by rectangular glass slab. ये GlassSlab है, इसका नाम suppose P Q R S रख देते हैं हम, पी क्यू आर एस। इसमें एक इंसिडेंट रे यहाँ से आई, ये angle of incidence हो जाएगा, इंसिडेंट रे यहाँ से आई, फिर GlassSlab है तो बाहर एयर है और अंदर है ग्लास, तो रेयरर से डेंसर मीडियम में जा रही है, ये टूवर्ड्स नॉर्मल बेंड हो गई। अगर ये बेंड नहीं होती तो ये स्ट्रेट इस तरह से पास होती। जब ये टूवर्ड्स नॉर्मल बेंड हो गई, बेंड होने के बाद में ये Rectangular Glass Slab की सेकंड वाली सरफेस पे स्ट्राइक करेगी और वहाँ से बाहर निकलते टाइम ये इस ये वाली जो रे है ये पहले वाली इंसिडेंट रे के पैरेलल हो जाएगी। तो जो ये रे आ रही है, अगर मैं इसका नाम सपोज ए बी लिख देता हूँ, तो जो ए बी है वो इंसिडेंट रे है। फिर बी से सी पे जाने वाली रे ये रिफ्रैक्टेड रे है और सी से डी पे जाने वाली रे इमरजेंट रे है। तो ये आ गया एंगल आई, इसको सपोज मैं I one लिख देता हूँ, I one, ये वाला एंगल आर वन, ये वाला एंगल आई टू और ये वाला एंगल are to. तो जो ये वाला एंगल है इसको हम angle of incidence कहते हैं, इसे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन और इस वाले को angle of emergence कहा जाता है। इसको कभी-कभी हम ई से भी रिप्रेजेंट करते हैं, स्मॉल ई से, ठीक है। अब जो ये वाला एंगल होता है I one और जो ये है are to, ये दोनों आपस में बराबर होते हैं और ए बी और सी डी पैरेलल होती हैं। इस बात को अभी हम प्रूव करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले using Snell's law on the surface P Q, P Q surface पे जब मैं स्नेल्स लॉ यूज़ कर रहा हूँ, using Snell's law, Snell's law कौन सी सरफेस पे यूज़ कर रहा हूँ, on P Q, P Q पे यूज़ कर रहा हूँ। तो फिर मैं क्या लिख सकता हूँ, जब मैं पी क्यू पे यूज़ कर रहा हूँ तो sine I one upon sine R one, sine I one upon sine R one is equals to refractive index किसका, ग्लास का विद रिस्पेक्ट टू एयर, तो G with respect to A. इसी तरह से अगर मैं एस आर सरफेस की बात करूं तो ऑन एस आर सरफेस, वापस से मैं स्नेल्स लॉ लगा रहा हूं, तो फिर मैं क्या लिख सकता हूं, sine I two upon sine R two is equals to, light कहाँ से आई है अब की बार, ग्लास से आई है और एयर में जा रही है, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा ए, फिर यहाँ पे लिखूँगा जी, ठीक है। अच्छा, रिफ-, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में हमने ये पढ़ा हुआ है कि म्यू जी ए और म्यू ए जी एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, तो मतलब मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूँ one upon mu G A, अगर मैं म्यू जी ए की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूँ तो ये म्यू जी ए का रेसिप्रोकल मुझे यहाँ पे पुट करना है, तो ये वाला मैंने सेम टू सेम रखा, sine I two upon sine R two is equals to mu G A का reciprocal sine R one upon sine I one. अब अगर देखा जाए तो आर वन और आई टू तो बराबर हैं, क्यों? क्योंकि ये जेड शेप बन रही है, अल्टरनेट एंगल से आर वन और आई टू बराबर होंगे, तो मैं आर वन और आई टू को यहाँ से कैंसिल कर सकता हूँ, न्यूमरेटर से न्यूमरेटर कैंसिल हो गया। जब मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर लूँगा तो मेरे पास बचेगा sine I one is equals to sine R two. दोनों साइड में साइन इनवर्स ले सकते हैं या फिर हम साइन से साइन वापस से कैंसिल कर सकते हैं, तो फिर मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिल जाएगा I one is equals to R two. मतलब angle of incidence और angle of emergence दोनों इक्वल हो गए। अगर मैं इसको आई और ई लेकर के चलता तो मैं यहाँ पे लिख सकता था I is equals to E, angle of incidence is equal to angle of emergence. Incident ray जितनी शिफ्ट हुई और पीछे इमरजेंट रे बनी, तो इन दोनों के बीच में जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगी, दोनों साइड से 90 डिग्री बनाए और एक ऐसी लाइन, तो वो वाली लाइन कहलाती है LateralDisplacement. LateralDisplacement. और जो ये LateralDisplacement है, ये कि ये लाइन कितना शिफ्ट हुई, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। LateralDisplacement जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है थिकनेस ऑफ स्लैब के, कि स्लैब कितनी थिक थी। LateralDisplacement डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है थिकनेस ऑफ स्लैब के। इसके अलावा ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के, कि इस स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना था, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है angle of incidence के, कि कितने angle of incidence पे लेटरल, LateralDisplacement हमने करवाया है। तो मतलब अगर मैं angle of incidence बढ़ाता जाऊंगा तो LateralDisplacement बढ़ता जाएगा, अगर मैं इस स्लैब की थिकनेस बढ़ा दूंगा तो भी LateralDisplacement बढ़ जाएगा, और अगर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ा दिया जाएगा मीडियम का तो भी रिफ्रैक्टिव तो भी LateralDisplacement बढ़ जाएगा। अब हम डिराइव करेंगे कि जो ये LateralDisplacement है इसकी जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी। तो जैसे ये Rectangular Glass Slab है, इसमें वापस से वापस से सारी चीज़ें वही हैं, ए बी इंसिडेंट रे, फिर ये रिफ्रैक्टेड रे, फिर ये इमरजेंट रे, ये वाला एंगल आई ले लेता हूँ मैं, ये एंगल आई है, ये वाला एंगल स्मॉल are है, ये वाला एंगल ई हो जाएगा हमारा, और जो LateralDisplacement है वो यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन डाल दी मैंने, और इस वाले पॉइंट को मैंने मार्क कर दिया, ये पॉइंट है ई। तो जो ये आई है तो ये पूरा एंगल भी आई होगा वर्टिकली अपोजिट एंगल से, तो इसका छोटा सा पार्ट अगर आर हो गया है तो ये वाला जो पार्ट बचेगा, ये वाला पार्ट आई माइनस are के बराबर होगा, आई माइनस are.
ये छोटा सा एंगल आई माइनस are के बराबर होगा। और ये जो नॉर्मल है ये यहाँ पे पॉइंट एफ पे स्ट्राइक कर रहा है। और इस Rectangular Glass Slab की जो थिकनेस है उसको मैं टी मान लेता हूँ कि टी इसकी थिकनेस है पूरे की। अब सबसे पहले अगर मैं म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिखना चाहता हूँ कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना आएगा, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आएगा sine i upon sine r, sine i upon sine r. ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ गया इस वाले सरफेस पे, पी क्यू सरफेस पे, sine i upon sine r. अब अगर मुझे यहाँ से साइन are की वैल्यू निकालनी है तो मैं साइन are को क्या लिख सकता हूँ, इसको लिखा जा सकता है साइन आई अपॉन म्यू। अब हमने टेंथ क्लास में ट्रिग्नोमेट्री में आइडेंटिटी पढ़ी थी, sine square theta plus cos square theta is equals to one. तो sine square r plus cos square r is equal to one होगा, तो उससे कॉस आर की वैल्यू क्या आ जाएगी, one minus sine square i upon mu square और पूरे पे रूट। इसी तरह से अगर मैं टेन आर निकालना चाहता हूँ तो टेन आर की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, sine i upon root of mu square minus sine square i. ये मैंने साइन आर, कॉस आर और टेन आर की वैल्यू निकाल ली, जो कि मेरे आगे सी ई की वैल्यू निकालने में काम में आएंगे, तो मैं उस टाइम पे इनको डायरेक्ट पुट कर सकता हूँ। ठीक है, अब मैं ट्राइंगल ले रहा हूँ, in triangle B F C, B F C मैंने ट्राइंगल लिया। इस ट्राइंगल में मुझे सपोज कॉस आर निकालना है, कॉस आर की वैल्यू देखते हैं कितनी आएगी, तो कॉस आर आ जाएगा F B upon C B, base upon hypotenuse से, बेस एफ बी और हाइपोटेनियस सी बी। तो एफ बी की वैल्यू कितनी है, एफ बी की वैल्यू है थिकनेस टी के बराबर, तो यहाँ से ये आ जाएगा टी अपॉन सी बी। और अगर मुझे सी बी की वैल्यू निकालनी हो तो मैं क्या लिख सकता हूँ कि जो सी बी है वो हो जाएगा टी अपॉन कॉस आर। ये सी बी की वैल्यू आ गई। ठीक है, अब मैं दूसरा ट्राइंगल यूज़ कर रहा हूँ, ट्राइंगल बी ई सी। तो in triangle B E C, B E C triangle में मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन एंगल ले रहा हूँ मैं छोटा सा I minus R, B E C triangle ले रहा हूँ और इसमें साइन आई माइनस are ये वाला एंगल ले रहा हूँ, तो परपेंडिकुलर हो जाएगा ये एंगल के सामने वाला और ये हो जाएगी हाइपोटेनियस, तो ये हो जाएगा C E upon C B.
जिसमें सी ई सी ई इस वाले डिस्टेंस को एक बार एक्स मान लेते हैं, एक्स अपॉन सी बी की वैल्यू ये रही टी, और जो अपॉन वाला कॉस आर आएगा वो ऊपर चला गया कॉस आर, ये हमारे पास में साइन आई माइनस आर आ गया। तो अगर मुझे यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, T times of sine I minus R upon cos R, ये एक्स की वैल्यू हो गई। ठीक है, अब क्या मैं इसको ऐसे कर सकता हूँ कि साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा लूँ, sine A minus B sine A cos B minus cos A sine B होता है, तो टी बाय कॉस आर को ऐसे लिखे रहने देते हैं और एक्स में फॉर्मूला लगा देते हैं टी बाय कॉस आर यहीं पे इसी तरह से है, और मैंने यहाँ पे लिख दिया साइन आई माइनस आर की जगह sine I dot cos R minus cos I dot sine R. अब क्या कर सकते हैं, इस कॉस आर को अंदर भेज दें। जब इस कॉस आर को अंदर भेजेंगे तो यहाँ पे कॉस आर से कॉस आर कैंसिल हो जाएगा और मेरे पास बचेगा यहाँ पे तो केवल sine I minus cos I तो है ही, और जब कॉस आर अंदर जाएगा तो sine R upon cos R बनेगा। Sine R upon cos R क्या होता है, टेन आर, तो ये यहाँ पे मैंने लिख दिया टेन आर। अब टेन आर की वैल्यू मैं ऊपर निकाल चुका हूँ, ये रही। तो जब मैं टेन आर की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूंगा तो मेरे पास एक्स का फॉर्मूला क्या आएगा, टी साइन आई कॉमन आ जाएगा, one minus cos I upon root of mu square minus sine square I, और ये ब्रैकेट क्लोज। तो ये हमारे पास में एक्स का फाइनल आंसर आ जाएगा, x T sine I one minus cos I upon mu square minus sine square I. तो एक्स है LateralDisplacement. अगर मुझे ये देखना है कि एक्स की मैक्सिमम वैल्यू क्या आएगी, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एक्स, तो वन में से सपोज ये कुछ भी नहीं हो यहाँ पे, जब कुछ भी नहीं होगा तो ये पूरा ब्रैकेट मैक्सिमम हो जाएगा, मतलब ये वाला पूरा ज़ीरो कर दूँ। तो ये वाला पूरा ज़ीरो करने के लिए यहाँ पे वन माइनस ज़ीरो हो, तो ज़ीरो तब होगा जब आई की वैल्यू क्या हो, नाइन्टी। तो आई की वैल्यू जब नाइन्टी होगी तब कॉस नाइन्टी ज़ीरो कर देगा और यहाँ पे बचेगा वन माइनस ज़ीरो, तो ये हो जाएगा T sine ninety bracket one minus zero. Sine ninety की वैल्यू क्या होती है, वन, वन माइनस ज़ीरो भी क्या होता है, वन, तो ये कितना आ जाएगा टी। मतलब जो LateralDisplacement है, जो ये एक्स की वैल्यू है, ये मैक्सिमम टी के बराबर हो सकती है। कब, जब angle of incidence कितना हो जाए, नाइन्टी डिग्री हो जाए।